पिछले दो सालों से Apple यहाँ पे एक ऐसा आईफोन निकाल रही है जिसकी यहाँ पे ज्यादातर लोगों को पड़ी नहीं है, और वो है यहाँ पे Apple का मिनी आईफोन, यानी कि आईफोन 12 मिनी और 13 मिनी। लेकिन Apple के आईफोन जो मिनी थे 12 मिनी और 13 मिनी को उतनी सक्सेस नहीं मिली जितनी उसे यहाँ पे उम्मीद थी। और इन सबको बदलते हुए जो Apple है वो यहाँ पे अपना एक बड़ा भाई लाने वाली है, जो कि होने वाला है Apple का iPhone 14 Max। जी हाँ दोस्तों, इस साल Apple वाले यहाँ पे अपना कोई भी मिनी मॉडल यहाँ पे नहीं निकालेंगे, चार आईफोन को निकालेंगे और iPhone 14 Max होगा यहाँ पे। लेकिन बात यहाँ पर ये कि iPhone 14 जो मैक्स होगा वो यहाँ पे किस तरीके से Apple के लिए गेम चेंजर चीज साबित हो सकती है, यानी कि एक टोटली स्मार्ट मूव हो सकता है। अब क्या है पीछे की कहानी, क्या लगता है Apple को, इसके बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं। पसंद आ रहा है तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। देखो, सबसे पहले मैं बात कर सकता हूँ आपसे कि आखिर जो मिनी आईफोन थे वो Apple ने यहाँ क्यों निकाले थे। वो इसलिए निकाले थे क्योंकि मार्केट में डिमांड थी एक छोटे आईफोन की और लोग एक छोटा आईफोन लेना चाहते थे, और इसलिए उन्होंने आईफोन 12 मिनी और 13 मिनी यहाँ पे निकाले। अब बात आती है कि 12 मिनी और 13 मिनी इतना अच्छा परफॉर्म क्यों नहीं कर पाए, क्योंकि बात की जाए तो फोन का साइज काफी सही था, लोग 6 इंच से कम स्क्रीन का साइज का फोन मांगते थे, लेकिन जो मेजोरिटी लोग थे वो यहाँ पर रेगुलर आईफोन को खरीद रहे थे। और काफी सारे ऐसे लोग थे जो ये डिमांड कर रहे थे कि उन्हें एक बड़ी सी बड़ी स्क्रीन चाहिए और प्रो मैक्स उनके लिए काफी ज्यादा महंगा हो जाता है, और इसीलिए Apple को लगता है कि क्यों ना मिनी को खत्म करके एक बड़े मॉडल को लेकर आ जाए। हालांकि मिनी आईफोन में देखा तो कमी नहीं थी, एक छोटी स्क्रीन का आईफोन काफी अच्छा हो सकता है और काफी सारे लोग उसे यहाँ पे पसंद करते हैं। लेकिन अंदर की बात यह कि यहाँ पे छोटी स्क्रीन के आईफोन के साथ कुछ कमियां जुड़ी थी। वो ये कमियां थी, सबसे पहले तो किसी के हाथ अगर पड़े और उसको फोन ऑपरेट करना उसे दिक्कत आती थी, कीबोर्ड की टाइपिंग का एक्सपीरियंस काफ़ी ख़राब था, और ये चीज़ ने लोगों को थोड़ा सा डिस्ट्रैक्ट किया। और जब एक छोटा आईफोन बड़े आईफोन के बगल में रखा जाता है ना, तो ज़्यादातर लोग एक बड़े के पीछे ही यहाँ पे भागते हैं। इसलिए दुनिया के काफ़ी सारे मार्केट में जो रेगुलर आईफोन 13 है वो बेस्ट सेलर यहाँ पे साबित हुआ। सेम केस रेगुलर आईफोन 12 के साथ ही था, प्रो प्रो मैक्स से ज़्यादा भी यहाँ पे जो रेगुलर वाला मॉडल होता है वो यहाँ पे बेचा जाता है। और ये बात Apple को पता चल गई, यानी कि मिनी को बनाने में खर्चा काफ़ी ज़्यादा आ रहा है, लेकिन वो उतना पैसा बना नहीं पा रहे क्योंकि मिनी आईफोन थोड़ा सस्ता भी होता है। हालांकि बात की जाए तो मिनी आईफोन कहने के लिए छोटा होता है, लेकिन उसके अंदर जो इंटरनल हार्डवेयर होता है वो वही होता है जो आपको बड़े उसके भाई के अंदर देखने को मिलता है, यानी कि वही सेम प्रोसेसर होगा, वही सेम कैमरा देखने को मिलेगा, वही फाइव जी के एंटीनास होंगे। डिफरेंस आएगा स्क्रीन साइज के अंदर और बैटरी के अंदर। और जब ज़्यादा बड़ी बैटरी देखने को मिल रही है बड़े आईफोन में, तो ये उसके लिए प्लस पॉइंट बन जाता है। और काफ़ी सारे लोगों को मालूम है कि iPhones की बैटरी ठीक ठाक चलती है, लेकिन आपको एक्स्ट्राऑर्डिनरी लंबा बैटरी बैकअप नहीं देती, और मिनी आईफोन के साथ भी यही चीज़ थी। इसीलिए मिनी आईफोन को ख़त्म करके मैक्स वर्जन को लेके आ जा रहा, और वो होगा इसका एक बड़ा भाई।
अब इसके बड़े भाई को लाने के पीछे Apple का रीजन क्या है? मतलब Apple देखा जाए तो क्यों उसको यहाँ पे निकाल रहे और Apple के लिए क्यों एक स्मार्ट मूव हो सकता है? Well one of the key reason होगा इस स्मार्ट मूव का कि वो एक प्रॉफिटेबल मूव होगा। देखो अभी क्या है मार्केट में काफी सारे लोग यहाँ पे डिमांड करते हैं बड़े आईफोन की या बड़े एक मॉडल की। अब किसी को एक बड़ा आईफोन खरीदना है यहाँ पे, उसको यहाँ पे ज्यादा पैसा खर्चा करके प्रो मैक्स पे जाना होगा और प्रो मैक्स इतना ज्यादा महंगा हो जाता है कि हर कोई उसे अफोर्ड नहीं कर पाता। तो इससे तो समझ में आता है कि हाँ, एक ऐसा मॉडल बीच में डाला जा सकता है बड़ी स्क्रीन के साथ जो रेगुलर आईफोन और जो प्रो मॉडल रहता है उसके बीच में प्लेस किया जाए। इसके साथ ही जो बड़ा मॉडल लेकर आएंगे उसके अंदर बड़ी स्क्रीन रहेगी, लोग बड़ी स्क्रीन को पसंद करेंगे, ज़्यादा बड़ा बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा और इंटरनल फीचर अगर रेगुलर मॉडल जैसे होंगे तो काफ़ी सारे चांसेस है कि जिस तरीके से लोगों ने मिनी मॉडल को इग्नोर करके उसके रेगुलर मॉडल पे गए तो यहाँ पर भी उसका रेगुलर मॉडल इग्नोर करके 14 मैक्स के ऊपर जा सकते हैं। और ये एक ट्रेंड यहाँ पे रहा तो काफ़ी एक अच्छी चीज़ हो सकती है जहाँ पे 14 मैक्स एक बेस्ट सेलर फोन बन सकता है। और Apple के लिए पहली बार एक ऐसी चीज़ होगी जहाँ पे उनका सबसे सस्ता मॉडल यहाँ पे बेस्ट सेलर नहीं बन रहा, जबकि थोड़ा सा महंगा मॉडल यहाँ पे बेस्ट सेलर बन रहा है, क्योंकि उसे इस तरीके से यहाँ पे प्लेस किया जाएगा कि वो रेगुलर और प्रो दोनों के बीच में यहाँ पे रहे। और यहाँ पे सिंपल सी चीज़ उन्होंने क्लियर कर दी कि जो लोग प्रो लेना चाहते हैं वो प्रो लेंगे, क्योंकि प्रो में उन्हें एक्स्ट्रा फीचर्स मिल जाएंगे, जैसे ProMotion display, better camera, 48 megapixel camera आने वाला है, 8K वीडियो रिकॉर्डिंग आने वाला है, या फिर ट्रिपल कैमरा सेटअप। इस टाइप की चीजें एडवांस फीचर अगर किसी को चाहिए तो वो प्रो के ऊपर जा सकता है। लेकिन किसी को अगर सिर्फ रेगुलर फीचर चाहिए और एक बड़ी स्क्रीन के आईफोन का मजा लेना चाहता है, मैक्स उसके लिए काफी समझदारी भरा फैसला बन जाता है। यानी कोई भी आदमी जो रहेगा वो यहाँ पे मैक्स यहाँ पे आसान तरीके से ले सकता है। तो ये एक बात रहेगी यहाँ पे कि क्यों 14 मैक्स यहाँ पे ज्यादातर लोग उसे पसंद करेंगे और Apple भी उसे देखा जाए तो रेगुलर iPhone 14 से थोड़ा महंगा प्लेस करेगी, कम से कम दस पंद्रह हजार रुपए महंगा, जिससे Apple वाले उसे ज्यादा भी बेचेंगे, साथ ही साथ ज्यादा पैसा बनाएंगे। तो Apple के लिए तो यहाँ पे देखा तो कि स्मार्ट मूव रहेगा और ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट यहाँ पे बना लेंगे। तो ये है एक Apple की कहानी। लेकिन इसके बाद सवाल आता है कि अब मिनी आईफोन क्या आपका अभी आपका वापस देखने को नहीं मिलेगा? वेल, ऐसी चीज़ भी नहीं है, क्योंकि देखा तो इस साल Apple ने अपना आईफोन एस ई 3 भी यहाँ पे निकाला है और आईफोन एस ई को निकालने का मेन रीज़न यहाँ पे ये था कि वो उन लोगों को अट्रैक्ट करना चाहते थे जो अभी आईफोन नहीं ले पा रहे हैं, उन तक एक अफोर्डेबल आईफोन ले जाओ और एक छोटी स्क्रीन का आईफोन ले जाओ जो लोग यहाँ पे देखना चाहते हैं। और इन्हीं सब लोगों को आने वाले फ्यूचर में मिनी वाले आईफोन को रीइंट्रोड्यूस करके किया जाएगा। यानी कि आईफोन एस ई क्या था कि पहले सालों में आता था, लेकिन अभी हर डेढ़ दो साल में उसे रिफ्रेश किया जा रहा है और हो सकता है कि इसका जो अगला रिफ्रेश हो वो आपको एक मिनी आईफोन के रूप में देखने को मिले, जैसे कि 13 मिनी का डिजाइन था वैसे ही कुछ डिजाइन ये लोग ले आए अगर सस्ते रेट के अंदर, तो वो और एक काफी अच्छी चीज होगी। हालांकि जब ये चीज होंगी तब हम उसके और बारे में और बात कर लेंगे, लेकिन अभी 14 मैक्स के बारे में ये बात थी। देखो सबसे बड़ा फीचर देखा तो 14 मैक्स के अंदर ये रहेगा कि उसके अंदर आपको एक बड़ी बैटरी देखने को मिलेगी, जबकि इंटरनल स्पेसिफिकेशन इसकी बिल्कुल वैसी ही रहने वाली है जैसी इस समय आईफोन 13 की है। और काफी सारे लोग जो अगले साल का आईफोन लेंगे वो लोग 14 मैक्स के ऊपर जाने पसंद करेंगे। ये एक सिंपल सी चीज रहेगी। हालांकि जो बिगेस्ट चेंजेस आएंगे वो आएंगे प्रो और प्रो मैक्स मॉडल में।
और जो प्रो मैक्स और जो रेगुलर मैक्स रहेगा उसकी कीमत में बड़ा डिफरेंस रहेगा, तो काफी सारे लोग शायद मैक्स के पीछे जाना पसंद करें। तो ये है कहानी Apple के iPhone 14 Max की। काफी अच्छा इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है, एक बड़ी स्क्रीन का आईफोन ला रहे हैं बीच के रेंज के अंदर, जहां पे काफी सारे लोग इस फोन को लेना पसंद कर सकते हैं। अगर कीमत अगर प्रो मॉडल से भी कम है और सस्ता देखने को मिल रहा है और 1 लाख से कम में आ रहा है, इंडिया में भी हो सकता है कि 14 सीरीज में इस आईफोन को लोग लेना काफी ज्यादा पसंद करें। बड़ी स्क्रीन के फोन्स की डिमांड मार्केट में काफी ज्यादा है। हर एक कंपनी बड़ी स्क्रीन का फोन सिर्फ इसलिए बनाती है क्योंकि मेजोरिटी मार्केट बड़ी स्क्रीन का फोन लेना चाहता है। हालांकि छोटी स्क्रीन का मार्केट होता है लेकिन कम होता है। तो यही एक चीज है कि यहाँ पे आईफोन मिनी को खत्म किया जा रहा है और मैक्स के ऊपर एक फोकस है। और देखा जाए तो Apple के लिए काफी स्मार्ट मूव हो सकता है Apple का iPhone 14 Max. अब देखना है कि आखिर इंडिया में कब आता है और किस कीमत पे आता है, क्योंकि एक छोटी सी प्रॉब्लम है इसके साथ जुड़ी हुई है, वो है कि यहाँ पे अभी चल रहे सप्लाई चेन के अंदर प्रॉब्लम, जिस कारण से इसके प्रोडक्शन में हो रहा है डिले। और अगर इसकी डिमांड ज्यादा होगी, प्रोडक्शन कम होगा, तो इसका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो काफी ज्यादा लेट आपको देखने को मिलेगा। लेकिन देखते हैं कि iPhone 14 Max आने वाले समय में किस कीमत पे आता है और कितना बड़ा इंपैक्ट यहाँ पे क्रिएट करता है। By the way iPhone 14 Max को लेके आप लोग क्या ओपिनियन है, ये बात नीचे कमेंट में बताना ना भूलना। वीडियो पसंद है लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you आपका वीडियो देखने के लिए। मैं आपको नेक्स्ट वन के।